आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे वीडियो क्लिप्स दिखाने जा रहे हैं जो अगर कैमरे में रिकॉर्ड नहीं होती तो शायद कोई यकीद नहीं करता वीडियो बहुत ही अमेजिन होने वाली है इसलिए वीडियो को अंतितक देखती रहें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं अभी आप जिस वीडियो क्लिप को देख रहे हैं पहली नजर में देखने पर आपको कुछ खास समझ नहीं आएगा परंतु ध्यान से देखने पर आपको पता चलेगा कि कैसे अचानक से एक व्यक्ती काले रंग की गाड़ी के सामने आ जाता है वीडियो देखने से पता चलता है कि ये व्यक्ती वहां कहीं मौजूद नहीं था परंतु जैसे ही ये गाड़ी गोलाई पर मुड़ती है अचानक से एक व्यक्ति उसके सामने आ जाता है ये कैसे आया कहां से आया कुछ कहपाना असंभव है अब आप जिस वीडियो को देख रहे हैं इसमें एक व्यक्ति अपने बच्चे को साइकल पर घुमा रहा है और अचानक से कोई काला साया उन दोनों को वहां से उड़ा ले जाता है और तभी वहां पर पत्थर का बड़ा टुकड़ा आकर गिरता है जिससे वो बाल बाल बच जाते हैं अब ये कोई आदरस्य शक्ति थी या कुछ और कुछ कहा नहीं जा सकता चलिए अगली वीडियो देखते हैं इस वीजियो में एक व्यक्ति बाइक पर सबार होकर जा रहा है सामने रेलवे क्रॉसिंग है और फिर अचानक से रेलगाडी आ जाती है उसकी बाइक तो रेलगाडी की टकर से उर्ज जाती है परन्तु रहस्मई तरीके से वो व्यक्ति सुरच्छित वहीं मौजूद रहता है ध्यान से देखने पर लगता है कि बाइक के साथ वो व्यक्ति भी रेलगाडी के नीचे आ गया पर अगले ही पल ना जाने कहां से और कैसे वो व्यक्ति सुरक्षित बापस आ जाता है ये कैसे हुआ कुछ कह नहीं सकते अब जो वीडियो आप देख रहे हैं ये वीडियो दिल्ली सहर का है इस वीडियो में दो आदमी सडक से गुजर रहे हैं तभी अचानक से पीछे वाला व्यक्ति आगे वाले व्यक्ति पर हमला कर देता है तभी कुछ ऐसा होता है कि समझना मुश्किल है नीचे गिरे व्यक्ति के अंदर से कोई अंजान साया निकलता है और सामने वाले व्यक्ति को धक्का देता है और फिर उसी व्यक्ति के अंदर समा जाता है आखिर ये हुआ तो हुआ कैसे कुछ लोगों का कहना है कि वो पीछे वाला व्यक्ति उसे लूटने के रादे से उस पर हमला करता है तब ही कोई अनजान सकती ऐसा होने से बचा लेती है अब ये कैसे हुआ, क्या था, कुछ भी कहताना मुश्किल है अब आप जो वीडियो देख रहे हैं इसमें एक छोटी बच्ची अपने मोबाइल कैमरे से कुछ रिकॉर्ड कर रही है कभी कुछ ऐसा होता है जिसने सब को हैरान कर दिया पहली नजर में देखने पर तो कुछ खास पता नहीं चलता परंतु ध्यान से देखने पर पता चलता है कि बच्ची तो चपल पहन रही है वो अचानक से अपने आप भी घूम जाती है एक बार और ध्यान से देखें और ये लड़की क्या बोल रही है वो भी सुने वो बोल रही थी कि उसके एक रिष्टेदार की मौत हो गई है और उसे रोने जाना है अब आप जो वीडियो देख रहे हैं ये एक कबरिस्तान का वीडियो है जिसमें से किसी के रोने की आवाजे आती थी और जब ड्रोन से इसकी निगरानी की गई तब एक रात कुछ ऐसा दिखा कि सब हैरान हो गए वीडियो में एक कबरि के पास कोई बैठा दिखा परन्तु जब ब्रोन उसके पास गया तो वो गायब हो गया अब ये कौन था कहां से आया था कुछ पता नहीं अब आप जिस वीडियो को देख रहे हैं ये डिजनी लेंड का है इस वीडियो में एक महला मार्वल की सुपर हीरो वांडा की ड्रेस पहन कर भूम रही है तभी कुछ ऐसा होता है जो समझपाना मुश्किल है पहली नजर में आप कुछ समझ नहीं पाओगे परन्तु ध्यान से देखने पर पता चलेगा कि एक व्यक्ति जो पहले से वहां मौजूद नहीं था परन्तु अचानक से वो वांडा के सामने आ गया ध्यान से देखने पर पता लगता है कि उस व्यक्ति की ना तो कोई परचाई थी और ना ही वो परन्तु ना जाने कहां से अचानक से वो वांडा के सामने आ गया कुछ लोगों का कहना है कि ये कोई टाइम ट्रावलर था अब अगली वीडियो पर चलते हैं इस वीडियो में एक वैन सडक पर जा रही है उसके आगे पीछे दाइवाय कोई व्यक्ति नहीं है परन्तु वैन के पास होते ही उसके पीछे से ना जाने कहां से एक व्यक्ति प्रकट हो जाता है कुछ लोगों का कहना है कि ये वैन से ही कुछ होगा परन्तु इतनी स्पीड में अगर वो कूद था तो बैलन्स बनाना मुश्किल था परन्तु वो तो एकदम सीधा खड़ा था कुछ लोगों का कहना है कि वो टैलिपॉर्टेशन की मदद से वहां आया था अब इसमें कितनी सचाई है कहा नहीं जा सकता अब जो आप वीडियो देख रहे हैं इसमें अचानक से एक लड़की गायब हो जाती है आप देख रहे हैं कि एक लड़का रील्स बना रहा है कुछ लोग उसके पीछे आते नजर आ रहे हैं उन्हीं में एक लाल ब्रेस पहने लड़की नजर आती है परन्तु अचानक से वो गायब हो जाती है ये सच्ची वीडियो है या एडिटिंग करके किया है कुछ भी कहा नहीं जा सकता परन्तु वीडियो रहसम ही है अब जो आप देख रहे हैं वो एक फोटो इसी फोटो में कुछ बच्चे एक साथ खड़े होकर फोटो खिजवा रहे हैं उनके पीछे एक घर भी दिख रहा है परन्तु ध्यान से देखने पर घर की खिड़की पर एक सफेद कपड़ों में साया खड़ा है लोगों का कहना है कि जिस घर के सामने खड़े होकर ये फोटो ली जा रही है वो सालों से बंद पड़ा था उसमें कोई भी नहीं रहता था ये सालों से पूरी तरह खाली था फिर वो साया कहां से आया क्या वो कोई इनसान ही था या कोई भूद कुछ भी कहपाना मुश्किल है परन्तु ये फोटो लोगों के रहस का कारण बनी हुई है आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आगे भी ऐसे ही अमेजिंग वीडियो आप तक कोहशती रहे तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थांक यू फॉर वाचिंग